हेलो एव्रिवान माई ने मी चैंदन सेंग एन आम एंगलिस ट्रेनर दोस्तो किसी वीवर ने पूछा था कि सर ये ब्रिंग अबाउट क्या होता है ब्रिंग अबाउट का इस्तमाल हम किस सिच्वेशन में करते हैं तो आई शुरू करते हैं दोस्तों guys bring about अगर हिंधी में आप bring about का मतलब देखें तो आप confused हो सकते हैं यह लिखा होता है घटित करना उत्पन करना तो समझ में नहीं आता है क्या घटित करना क्या उत्पन करना थोड़ा अग्रेजों की तरीकी से सोचते हैं Guys, bring about मतलब की to cause to happen यानि की किसी काम, अगर कोई काम हो जाता है तो आप आये, आपकी वज़े से वो काम हो गया एक और situation बताता हूँ आपको To make something happen अगर आपने किसी चीज को ऐसा कर दिया कि वो हो गया ध्यान दीजी हिंदी से, गटित हो गया, पहले नहीं हुआ था, आपकी वज़े से वो चीज हो गई आपने कुछ ऐसा असर दिखा दिया कि लोगों में परिवर्तन आ गया मैं आपको समझाता है, एक्जांबल के मादिम से मालीजे guys, situation ये है कि एक परिवार है बहुत ही शांती का माहौल है, बहुत हस रहे, खेल रहे, हैपी है अचानक कोई वेक्ति आता है, और वो कुछ ऐसी बात करता है जिससे उस परिवार में tension चालो हो जाती है तो यानि कि उस tension को उत्पन किसने किया उस tension को उत्पन करने वाला वो tension जो घटित हुआ है वो जो tension शुरू हो गया वो किसकी वज़े से हुआ उस व्यक्ति के वज़े से जो उस family में आया और tension शुरू कर दिया इसलिए bring about का मतलब है उत्पन करना घटित करना यानि कि आप किसी tension के होने का कारण बनोगे आप किसी के खुश होने का कारण बनोगे मैं कोई qualitative sentence नहीं बता रहू कि make or get का इस्तमाल हम यह bring about phrasal verb लगाएंगे तो उसका क्या effect होगा हो देख लीजी to cause changes in situation कोई situation ठीक ठाक चल रहा है आप कुछ ऐसा कर देते हो कि situation बदल जाती है तो यानि कि आपने उस situation को पैदा किया है आपने उसको उत्पन किया है आपकी वज़े से वो घटित हुआ है इसलिए हम इसको बोलते हैं bring about अब देखिए sentence और समझे यहान लिखा है your speech can bring about a change in public opinion ध्यान से देखिए your speech can bring about यानि कि जब आप bring about बोलेंगे तो bring about से पहले कोई व्यक्ति, वस्तु, कोई चीज होगी कोई भी चीज हो सकती आपका behavior कोई चीज घटित कर सकता है तो behavior can bring about आप किसी चीज को उत्पन कर देंगे कुछ change ले आएंगे मैं किसी चीज को change कर सकता हूँ तो I can bring about तो यह जो मैं subject के साथ जो bring about बोल रहा हूँ इसका मतलब है कि जो व्यक्ति, जो वस्तु, जो चीज, जो बाते हैं वो परिवर्तन लाएगा तो उस व्यक्ति, वस्तु जो भी है उसके बाद आप bring about लगाईए I can bring about, you can bring about और किसी भी tense में, ज़रूरी नहीं can लगाना है कोई भी tense हो तो bring about अब समझ रहे तो इसका मतलब क्या है कि your speech तुमारी जो speech है, तुमने जो भाशन दिया है तुमारे जो भाशन है can bring about, वो परिवर्तन ला सकता है वो घटित कर सकता है, वो उत्पन कर सकता है a change in public opinion public की जो राय है, जो opinion है वो पहले से बरकरार है उसमें थोड़ा भी फेर बदल नहीं हुआ है वो फेर बदल हो सकता है कौन लाएगा उस फेर बदल को? आप लाओगे, आपका भाशन लाएगा your speech can bring about a change खुशियां ले आएगा, bring about जो चीज़ आप लाएँगे, उसका जिकर कीजी तो आप समझ पा रहे होंगे, जिन्होंने पूछा है I hope, उनके समझ में आ रहा होगा तो ये clear है, अगला है I am trying to bring about harmony in society यनि कि एक society है उस society के अंदर लोग एक दूसरे से, यूँ समझों कि दुश्मन बने बैठे, नफरत कर रहे है किसी में प्यार मुहबबत नहीं, वो harmony नहीं है वो ताल मेल नहीं है अब आप कह रहे हों कि चिंता मत करो I am trying to bring about harmony यनि कि मैं उस ताल मेल को उत्पन करूँँगा घटित करूँगा bring about का मतलब यह तो नहीं कोई physically कहीं से harmony लेकर आजाये ऐसा नहीं है, वो कुछ ऐसा करेगा कुछ ऐसी activity करेगा बंदा कुछ ऐसे बात विचार बोलेगा कि अपने आप सुक, शांती, संपदा सब उत्पन हो जाएंगे, आ जाएंगे तो वहाँ bring about आपको बोलना है bring about, bring का second form brought होता है third form भी brought होता है तो tense के साथ आप खेलेंगे I brought about harmony, यह आप बोल सकते हैं I will bring about, ऐसे बोल सकते हैं तो यह हो गया, अगला है this scheme has brought about a great change in the lives of the common people यानि कि जो आम लोग है और कोई scheme आई, मालो government ने कोई scheme निकाला तो हम कहरें कि यह जो scheme है न यह लाएगा बहुत कुछ यह लाएगो सुख, संपती, यह scheme के हुझे से आ सकता है तो this scheme has brought about यह scheme ला चुकी है has का मतलब present perfect has और third form हो गया, bring का brought हो गया this scheme has brought about क्या लाई है भाई, क्या उत्पन किया है a great change बहुत बड़ा बदलाव in the lives of common people आम लोगों के जीवन में यह जो scheme है इसने बहुत बड़ा बदलाव लाया है तो this is bring about bring का brought हो गया एक और देखिए your such behavior will bring about tension in the family यानि कि भाई, तुम जिस तरीके से बड़ताव करते हो बहेव करते हो भाई, it will bring about tension यह कुछ नहीं करेगा, बच टेंशन पैदा करेगा तो पैदा करना यह अच्छा वाड है पैदा करना, उत्पन करना, घटित करना यानि कि bring about एक और, your efforts will not bring about any change here भाईया, मत करो effort your effort will not bring about any change जो तुम चाह रहो नहीं कि परिवर्तन हो जाए कुछ नहीं होगा मेरे भाई तुम मत ऐसा करो, तुम्हारी सारी कोशशे बिकार चले जाएंगी, your efforts will not bring about any change तुम्हारी महनत कोई भी परिवर्तन यहां नहीं लाएगी तो I hope कि अब bring about आपके clear हो गया होगा, समझ में आया होगा कि bring about का मतलब है कि आप कोई चीज ले आते हैं जो नहीं है यह नहीं क्या physically market से खरीद के कुछ ले आते हैं आप उस चीज को पैदा करते हैं, उत्पन कर देते आप किसी परिवार में टेंशन ला सकते हैं मतलब आप bring about करते हैं आप किसी सोसाइटी में हार्मनी ले आते हैं तालमेल बैठा देते हैं आप की होज़े से हुआ है आप उसे bring about करते हैं आप उसे पैदा करते हैं तो bring about है आप कहीं पर happiness ले आते हैं bring about करते हैं, आप किसी कि situation में बदलाव ले आते हैं, आप bring about करते हैं, this is all bring about, तो आज के लिए बस इतना है दोस्तो, I hope जुनों ने पूछा था हो समझ गया होंगे, मिलते अगले वीडियो में, till then take care, keep practicing and have fun, अगर आप चाहें तो इसका एक, screenshot ले सकते friends, thank you guys